आज हम इस वीडियो में बनाने वाले हैं sweet corn dhokla. Dhokla ऐसी रेसिपी है जो झटपट से बन भी जाती है और बहुत हेल्दी और टेस्टी भी होती है और इसे खाना बड़े छोटे सभी पसंद करते हैं। तो बहुत सिंपल सी और आसान सी रेसिपी, इस वीडियो को पूरा देखिएगा, पसंद आए तो भरपूर प्यार दे, अपना प्यार देने में कंजूसी ना दे, तो भरपूर प्यार दे और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो सबसे पहले ढोकले के लिए मैं यहाँ पर ले रही हूँ सूजी। तो यहाँ पर मैंने बारीक वाली सूजी ली है। अगर आपके पास मोटी वाली सूजी है तो आप उसे एक बार मिक्सी में डाल के थोड़ा सा पीस लीजिए। अब इसी के साथ इसमें हम लेंगे दो चम्मच बेसन। बेसन यहाँ पर मैंने दो चम्मच ही लिया सिर्फ बाइंडिंग के लिए। आप इसके बिना भी बना सकते हैं, अगर आपको बेसन नहीं ऐड करना तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब इसमें हम डालेंगे एक कप दही। तो ये पानी और दही दोनों मिक्स किया हुआ है। अगर गाढ़ी दही है तो आप आधा कप लीजिए, अगर पानी और दही मिला हुआ तो एक कप भर के लेंगे। नमक स्वाद अनुसार ऐड करेंगे और इन सब चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। तो यहाँ पर देखिए कुछ इस तरीके से हमारा मिश्रण तैयार हो रहा है, लेकिन बहुत ज़्यादा ये सूखा लग रहा है, ड्राई लग रहा है, तो इसमें पानी डाल देते हैं आधा कप के करीब और इसे डाल के अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद हमें इसे थोड़ी देर के लिए रख देना है ताकि सूजी थोड़ा सा फूल जाए, सूजी बेसन जो है थोड़ा सा फूल जाए। उसके बाद हम इसमें थोड़ा सा और पानी डाल के इसे अच्छी तरीके से घोल बना के तैयार कर लेंगे। तो कम से कम दस मिनट के लिए इसे ढक के रख देते हैं। और यहाँ पर मैंने ले लिया है sweet corn, तो फ्रोजन sweet corn होता है, मैंने वही लिया है, एक कप ले लिया है। और ये कच्चे वाले हैं, इस मैंने इसे उबाला नहीं है। तो यहाँ पर एक कप sweet corn ले लिया, इसे मिक्सी की जार में डाल देंगे और इसे बिना पानी के हम दरदरा पीस लेंगे। तो sweet corn हमें पूरे जो दाने हैं ना वैसे नहीं रखने हैं, नहीं तो उसका टेस्ट अच्छा नहीं आएगा, फिर dhokla हमारा ना थोड़ा सा दरदरा सा होगा, अच्छा नहीं बनेगा, कट करेंगे तो ठीक से कटेगा नहीं। और यहीं पे मैंने दो हरी मिर्ची डाल दी है। अगर आपको पसंद है हरी मिर्ची डालना तो आप डालिए, लाल मिर्ची डालने से थोड़ा सा कलर चेंज हो जाता है, इसलिए मैंने दो ग्रीन चिली इसमें डाल दी और इसे दरदरा पीस लिया है। तो इसे हम रख देते हैं साइड में। और ये देखिए हमारा सूजी वाला मिश्रण जो अच्छी तरीके से सेट हो गया है और ये अभी भी पूरा ड्राई हो गया है, लेकिन इसमें हम पानी और डालेंगे। तो पहले थोड़ी सी चीज़ें इसमें ऐड कर देते हैं, कलर के लिए थोड़ी सी हल्दी डालेंगे। और यहाँ पर मैं डाल रही हूँ पीसी हुई चीनी, थोड़ा सा मैंने डाला है पीसी हुई चीनी टेस्ट के लिए। वैसे sweet corn मीठा होता है, लेकिन मैंने यहाँ पे बहुत छोटा सा आधी छोटी चम्मच पीसी हुई चीनी डाली है। और जो हमने कॉर्न को पीसा था वो डालेंगे और थोड़ा सा पानी डालेंगे। पानी मैंने आधा कप के करीब लिया है। और इन सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से हमें फेंट लेना है ताकि इसमें से सारे लम्स गुठलियाँ ख़त्म करना है। और पानी इसमें यहाँ पर मैं ले रही हूँ, पहले मैंने आधा कप लिया और चार से पाँच चम्मच और लिया है। और जैसे हम नॉर्मल dhokla बनाते हैं तो वहाँ पर क्या आता है, जो बैटर होता है थोड़ा पतला होता है। यहाँ पे हम बैटर पतला नहीं रखेंगे, थोड़ा गाढ़ा रखेंगे, क्योंकि हमने इसमें कॉर्न ऐड किया है ना, तो इसका मिश्रण थोड़ा सा गाढ़ा हो। नॉर्मल जो ढोकले बनाते हैं उसका बैटर थोड़ा सा पतला होता है, लेकिन sweet corn का बनाते हैं तो थोड़ा सा गाढ़ा होगा। और इसमें हम डाल देंगे दो चम्मच तेल।
सरसों तेल छोड़ के आप कोई भी तेल डाल सकते हैं इसमें। डालने के बाद आपको अच्छी तरीके से फेंट लेना, कम से कम आपको एक से डेढ़ मिनट तक फेंट लेना है ताकि हमारा जो dhokla एकदम फ्लफी और एकदम सॉफ्ट बने। अब इस देखिए इस तरीके से हमारा बैटर जो है ना परफेक्ट बन के तैयार हो गया है। अब इसमें हम डाल देंगे इनो। तो मैंने यहाँ पर एक छोटी चम्मच भर के इनो ले लिया है, आप एक पूरा सैशे इसमें डाल दीजिए। थोड़ा सा पानी डालेंगे और इनो डालने के बाद फटाफट हमें इसे मिक्स कर लेना है, बिल्कुल भी देर नहीं करना है। तो चम्मच को नीचे तक ले जाकर हमें अच्छे से फेंटना है। अगर इनो कहीं इधर उधर रह गया जाएगा तो क्या होगा, जब हम dhokla बना के तैयार करेंगे ना तो लाल लाल सा कहीं कहीं धब्बे हो जाएंगे। अब यहाँ पर मैंने एक प्लेट ले लिया, उसमें तेल लगा के अच्छी तरीके से चिकना कर लिया है। अब इसमें जो बैटर था वो डाल देंगे, थोड़ा सा इसे टैप कर देंगे। और dhokla को स्टीम करने के लिए मैंने एक बड़ी कढ़ाई में पानी गर्म होने के लिए रख दिया है और पानी अच्छा गर्म हो रहा है। अब इसके अंदर मैं एक स्टैंड डाल देती हूँ ताकि जो dhokla का बर्तन है पूरा नीचे तक तले में ना जाए। और इस तरीके से हम इसे कढ़ाई में डाल देंगे। अगर आपके पास ढोकले का स्टैंड है तो आप उसमें भी बना सकते हैं। अब ढक देंगे और ढकने के बाद इसे हाई फ्लेम पर पंद्रह से सत्रह मिनट के लिए इसे स्टीम होने देंगे। टोटल मैं इसे पंद्रह से सत्रह मिनट ही पकाऊंगी। पंद्रह मिनट में एक बार चेक कर लेंगे, अगर अच्छी तरीके से कुक हो गया होगा तो हम गैस बंद कर देंगे। और यहाँ पर देखिए मैंने यहाँ पे पंद्रह मिनट के अंदर ही हमारा dhokla अच्छी तरीके से सेट हो गया है। हाथ लगा के देखिए बिल्कुल भी हाथ में चिपक नहीं रहा है। तो इसे निकाल देते हैं, ठंडा होने के लिए रख देते हैं और यहाँ पे हम तड़का तैयार कर लेते हैं। तो इसका तड़का एकदम सिंपल तरीके से लगाएंगे। तो मैंने यहाँ पे थोड़ा सा तेल लिया है, जीरा डाला है और थोड़ी सी राई डाली। अब इसमें थोड़ी सी हरी मिर्ची डाल देंगे। अगर आपको पसंद हो तो इसमें थोड़ा सा हरा धनिया, कड़ी पत्ता भी ऐड कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर एक हरी मिर्च जो कम तीखी वाली होती है तो इस एक ही लिया मैंने, क्योंकि मैं बच्चों को टिफ़िन में देने वाली हूँ, तो इसलिए मैंने जो बच्चों को पसंद हो उसी हिसाब से तड़का लगाया। बाकी अब तड़का आपको जैसा पसंद हो उस तरीके से आप लगा सकते हैं। और मैंने इसमें चीनी नहीं डाला, सिर्फ पानी डाल के ही तड़का तैयार किया है। तो देखिए हमारा dhokla थोड़ा सा ठंडा हो गया है। जब अच्छी तरीके से ठंडा हो जाए तभी आप ढोकले को कट करें, नहीं तो क्या होगा टूट जाएगा, अच्छी तरीके से कटेगा नहीं। तो ये अभी पूरा ठंडा नहीं हुआ है, बट इतना ठंडा हो गया है कि हम इसमें हाथ लगा सकते हैं। अब जैसा आपको पसंद हो उस तरीके से इसे कट कर लीजिए और dhokla आपका तैयार है। बस तड़का इसके ऊपर लगाना है। आप जब भी dhokla कोई भी बनाते हैं, अगर dhokla स्टीम होने के बाद हल्का वेट में हल्का लगता है और अच्छी सी जाली आती है तो इसका मतलब आपका dhokla बहुत ज़्यादा अच्छा बना, परफेक्ट बना है। इस तरीके से dhokla की पहचान इसी तरीके से होती है कि जाली अच्छी आई हो और जब हम उसे प्लेट को उठाएं तो वो वेट ज़्यादा वजन ना लगे, एकदम हल्का हो। तो देखिए dhokla हमारा अच्छी तरीके से पक गया है और आसानी से निकल भी जा रहा है और इसके पीछे देखिए कितनी अच्छी जाली बन रही है। तो ये एकदम झटपट सा बन भी जाता है और बच्चों को ना स्वीट कॉर्न ज़्यादा ही पसंद होते हैं, तो उनके लिए मैंने ये बनाया टिफ़िन में देने के लिए। बाकी आपको जो इसमें ऐड करना है, जैसे मिर्ची थोड़ा उनको नहीं पसंद तो मिर्ची मत डालिए, अगर लहसुन पसंद है तो आप इसमें थोड़े से लहसुन का पेस्ट भी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा हरा धनिया डाल दिया और ये dhokla बन के तैयार हो गया है। आप इसे नाश्ते में बनाइए, बच्चों को टिफ़िन में दीजिए और वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मैं आपसे फिर मिलूंगी नई वीडियो में। Bye bye.